हेलो एवरीबॉडी, आज आपका टास्क थर्टी है और टास्क थर्टी में आपको आज लैमिनर फ्लो के बारे में पढ़ना है। इसमें आप सिर्फ बेसिक्स करोगे, अपने जो भी आपके नोट्स होंगे, कोई भी डेरिवेशन रटना नहीं है, याद भी नहीं होना चाहिए। अगर आपको फ्लो समझ आ रहा है कि आपने कैसे एलिमेंट लिया है और कैसे उसके अंदर फोर्सेस आप शो कर रहे हो, फ्री बॉडी डायग्राम बस एक बार देख लेना है। समझ में आए तो अच्छा है, नहीं समझ में आए तब भी आगे बढ़ना है। फॉर्मूला हर एक याद रखना है आपको, और आपको ये कन्फ्यूज़न होगी कि इतने सारे फॉर्मूले हैं, कौन सा याद रखना है। तो अभी आप स्टार्टिंग में सभी फॉर्मूले याद रखने की कोशिश करोगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करोगे, आपका जो परसेंटेज होना चाहिए, जैसे आप सौ क्वेश्चन कर रहे हो तो बीस क्वेश्चन ई एस सी के करने हैं आपको पी वाई क्यू, चालीस क्वेश्चन वाई सी टी के और चालीस क्वेश्चन ई एस, एस एस सी के। तो इससे आपको आइडिया हो जाएगा कौन सा फॉर्मूला फ्रिक्वेंटली पूछा जा रहा है, कौन से फॉर्मूले पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आपको वो फॉर्मूले तो याद करनी ही है, मतलब इन सौ क्वेश्चन में जो फॉर्मूले आ जाएंगे वो तो याद करने ही है। इसके बाद Reasoning में आपको अब कोई टॉपिक के हिसाब से नहीं पढ़ना है, अब आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप मिनिमम से मिनिमम टाइम में पचास क्वेश्चन कर पाओ। तो इसलिए आपको पचास क्वेश्चन का सेट करना है। कैसे आप करोगे? पच्चीस जनवरी दो हज़ार अट्ठारह का इवनिंग का पेपर आपने अब अटैम्प्ट कर चुके होंगे आप, मैं आपको दे चुका हूँ करने के लिए। तो वापस से उसी टेस्ट पे जाना है। जाने के लिए टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ से आप जा सकते हो। उसमें आपको इस पेपर को सबमिट आप कर चुके होगे पहले ही। तो अब आपको सिर्फ ये पचास क्वेश्चन देखने हैं, टेक्निकल आप कर चुके हो। आपको अपना टाइमर सेट करना है। स्टार्टिंग में आपको इस हिसाब से नहीं करना है कि आपको आ, कि एक घंटे के अंदर सारे कंप्लीट करने हैं। आपको स्टार्टिंग में थोड़ा ज़्यादा टाइम लेके चलना है। आपको अपना बहाना टाइम को नहीं बनाना है कि मेरे पास टाइम कम था इसलिए मैं सॉल्व नहीं कर पाया। आप एक से सवा घंटा आराम से ले सकते हो। ऐसा भी नहीं है कि पूरा दिन Reasoning ही कर, करते रहो। एक से सवा घंटे का आपको टाइमर लगा लेना है और सवा घंटे में, एक घंटा पंद्रह मिनट में आपको जितने क्वेश्चन आपसे हो पा रहे हैं वो करने हैं। इसमें आपका मिनिमम रिक्वायरमेंट ये रहेगी कि पचास के पचास क्वेश्चन आपके अटैम्प्ट हो जाने चाहिए। इनमें से जो क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है आपका उसको छोड़ देना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने एक घंटा पंद्रह मिनट ले लिया और आप चालीस क्वेश्चन कर पाए और फिर आप एक्सक्यूज़ दो कि आखिरी के दस क्वेश्चन मैं इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि थर्टी एट क्वेश्चन या ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में मैं अटक गया था। रिक्वायरमेंट ये है कि आपको पचास के पचास क्वेश्चन करने हैं एक घंटे पंद्रह मिनट में, एटलीस्ट अटैम्प्ट करने हैं। जो नहीं हो पाएगा कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। जो लेजेंड्स का टास्क है वो चैंपियंस वाला टास्क तो है ही, इसके साथ साथ आपको आज टेक्निकल बूम करना है, स्ट्रक्चर एनालिसिस का और सर्वे का। ये टेक्निकल बूम आप वाई सी टी की किताब से करोगे। टेक्निकल बूम आप सभी को पता होगा। टेक्निकल बूम में जैसे स्ट्रक्चर एनालिसिस है, इस सब्जेक्ट को, इस सब्जेक्ट को ओपन करोगे आप और इसके अंदर मान लो बारह चैप्टर्स हैं तो आप हर एक चैप्टर के दस दस क्वेश्चन करोगे। तो स्ट्रक्चर एनालिसिस और सर्वे के आपको क्वेश्चंस करने हैं। इसके साथ ही जो चैंपियंस कैटेगरी है, जिन्होंने आज तक स्ट्रक्चर एनालिसिस और सर्वे का मुंह तक नहीं देखा है, बस उन्होंने सेमेस्टर्स में अपने पढ़ा होगा इसको, तो वो भी एटलीस्ट पाँच पाँच क्वेश्चन देखना स्टार्ट करें, ताकि जब ये चैप्टर्स स्टार्ट होंगे आपको मैं दूंगा पढ़ने के लिए, तो आपको कुछ नया सा ना लगे। तो जैसे आपने स्ट्रक्चर एनालिसिस जो चैंपियंस वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ मैं, कि आपको एटलीस्ट पाँच पाँच क्वेश्चन देख लेने हैं और उनके सॉल्यूशन समझ में ना भी आए तो बस एक बार देख लेना। तो ये आपका आज का टास्क है जो कि आपको कंप्लीट करना है। ऑल द बेस्ट आपके आज के टास्क के लिए। That's all for this video, thank you.